नमस्कार चलिए सुनते हैं पंजितंत्र की कहानी ब्रामण, बकरा और तीन ठक किसी गाउं में संभू दयाल नामक एक ब्रामण रहता था एक बार वा अपने यद्मान से एक बकरा लेकर अपने घर जा रहा था रास्ता लंबा और सुनसान था आगे जाने पर रास्ते में उसे तीन ठक मिले ब्रामण के कंदे पर बकरे को देख कर तीनों ने उसे हथियाने की योजना बनाई एक ने ब्रामण को रोक कर कहा पंडित जी या आप अपने कंदे पर क्या उठा कर ले जा रहे हैं ये क्या नर्थ कर रहे हैं ब्राम्मण ने उसे जिड़कते हुए कहा अन्दा हो गया है क्या दिखाई नहीं देता ये बकरा है पहले टक्त ने फिर कहा ख़र मेरा काम आपको बताना था अगर आपको कुत्ता ही अपने कंदों पर ले जाना है तो मुझे क्या आप जाने और आपका काम जाने थोड़ी दूर चलने के बाद ब्राम्मण को दूसरा ठग मिला उसने ब्राम्मण को रोका और कहा पंडित जी क्या आपको पता नहीं की वो चुकुल के लोगों को अपने कंदों पर कुट्ता नहीं लादना चाहिए कुट्ता ले जाने का कारण पूछा इस बार ब्राम्मण को विश्वास हो गया कि उसने बकरा नहीं बलकि कुट्ते को अपने कंदे पर बिठा रखा है थोड़ी दूर जाकर उसने बकरे को कंदे से उतार दिया और आगे बढ़ गया इधर तीनो ठक उस बकरे को मार कर खुब दावत उड़ाई धान्यवाद अभी आप सुन रहे थे पंच तंत्र की कहानी ब्राम्मण बकरा और तीन ठक